हेलो नमस्कार स्टूडेंट, मैं abhishek bhargava, bhargava classes के इस यूट्यूब चैनल में आप लोग का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज का जो हमारा वीडियो का टॉपिक है वो है जैव विविधता के प्रश्न। देखिए कल हमने क्या किया था, जैव विविधता का थ्योरी वाला पार्ट जो है वो कर लिया था। अगर वो वीडियो नहीं देखा हो तो पहले वो वीडियो देख लीजिएगा, क्योंकि उस वीडियो को देखने के बाद ही आप लोगों से ये जैव विविधता के प्रश्न जो है वो अच्छे से बनेंगे। तो उस वीडियो को जरूर देखिएगा। अगर आपको वीडियो नहीं मिल रहा होगा तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उस वीडियो का लिंक दिया गया है, तो वहां से जाकर देख लीजिएगा। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं जैव विविधता के प्रश्न। और मेरे साथ साथ अगर आप लोगों ने उस वीडियो को देखा है या जैव विविधता आप लोगों ने पढ़ा है तो प्रश्न को सॉल्व करने की कोशिश करिएगा। स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले एक बात और कहना चाहूंगा, यदि अभी तक आप लोगों ने bhargava classes के इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल का आइकन जरूर प्रेस करिएगा ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलता रहे। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं। देखिए पहला प्रश्न है कि जैव विविधता शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था। कल आप लोगों ने अगर थ्योरी पढ़ा होगा तो आप लोगों को मालूम होगा। तो यहाँ पर जो सही आंसर होगा वो होगा डब्ल्यू जी रोजन ने जो है वो जैव विविधता शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किया था। जैव विविधता शब्द का प्रयोग या प्रथम प्रयोग 1985 में डब्ल्यू जी रोजन ने किया था। तो याद रखना, एग्जाम में पूछा जा सकता है। दूसरे प्रश्न की तरफ चलते हैं। दूसरा प्रश्न है कि अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस कब मनाया जाता है। तो अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस जो है वो 22 मई को मनाया जाता है। कौन से तारीख को मनाया जाता है? 22 मई को। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा, प्रतिवर्ष 22 मई को अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस मनाया जाता है। इसे विश्व जैव विविधता संरक्षण दिवस भी कहा जाता है। इसका प्रारंभ संयुक्त राष्ट्र संघ ने किया था। तो ये सारे के सारे पॉइंट जो है ना वो इंपॉर्टेंट है। किसने किया था? तो संयुक्त राष्ट्र संघ ने किया था। 22 मई डेट याद रखना है। विश्व जैव विविधता संरक्षण दिवस भी इसको कहा जाता है। ठीक है, तीसरे प्रश्न की तरफ चलते हैं। तीसरा प्रश्न बोल रहा है कि जैव विविधता संधि कब या किस वर्ष प्रारंभ हुई थी। यह भी एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो ये हुआ था 1993 को। ठीक है, 1993 को। देखिए जून उन्नीस सौ बयानवे में रियो डी जेनेरियो में आयोजित पृथ्वी सम्मेलन में जैव विविधता संधि पर हस्ताक्षर किए गए। यह संधि दिसंबर उन्नीस सौ तिरानवे में प्रभावी हुई। तो कब हुई प्रभावी? उन्नीस सौ तिरानवे में। तो याद रखिएगा। चौथा प्रश्न है कि भारत के किस स्थान पर राष्ट्रीय जैव विविधता प्राधिकरण स्थापित किया गया है। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये एग्जाम में आपके पूछा जा सकता है, आईएमपी टिक कर लेते हैं। तो ये है चेन्नई में। कहां पर स्थापित किया गया है? तो चेन्नई में स्थापित किया गया है। डिटेल देख लेते हैं। तो राष्ट्रीय जैव विविधता प्राधिकरण भारत की पर्यावरण एवं वन मंत्रालय के अधीन एक स्वतः संस्था है। राष्ट्रीय जैव विविधता अधिनियम 2002 के प्रावधानों को लागू करने के लिए इसकी स्थापना वर्ष 2003 में की गई और इसका मुख्यालय चेन्नई में स्थित है। तो याद रखिएगा इसका मुख्यालय कहाँ स्थित है? चेन्नई में स्थित है, याद रखना है। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। पांचवा प्रश्न है कि जैवमंडल में पृथ्वी के धरातल पर किन क्रियाओं को शामिल किया गया है। तो जैवमंडल में पृथ्वी के धरातल पर कौन कौन सी क्रियाएं जो है वो शामिल की गई है? जैविक क्रियाएं, अजैविक क्रियाएं, जैविक और अजैविक क्रियाएं या संसाधनों का। तो यहाँ पर जो सही आंसर होगा वो होगा जैविक और अजैविक क्रियाओं को जो है वो शामिल किया गया है। छठवां प्रश्न है कि भारत में जैव विविधता का प्रसिद्ध स्थान पूछा जा रहा है। ठीक है, कि भारत में जैव विविधता का प्रसिद्ध स्थान कौन सा है, ठीक है, तो वो आपको बताना है इनमें से। तो यहाँ पर जो सही आंसर होगा वो होगा शांत घाटी। कल मैंने आपको डायग्राम में बताया भी था, ठीक है, कि वेस्टर्न घाट, ये पश्चिमी घाट का जो पार्ट है ये वाला, इसी में जो है केरल में क्या है, शांत वैली, और पश्चिमी घाट जो है वो भारत में जैव विविधता का प्रमुख केंद्र है, तो ये भी याद रखना है आपको, ठीक है। क्या है शांत घाटी या साइलेंट वैली, तो ये केरल में स्थित है और ये भारत में जैव विविधता का प्रसिद्ध स्थान है, ठीक है। सातवें प्रश्न की तरफ चलते हैं, भारत में सर्वाधिक जैव विविधता कहाँ पाई जाती है? तो भारत में सर्वाधिक जैव विविधता कहाँ पाई जाएगी? कल भी हमने बात की थी कि जैव विविधता सबसे अधिक कैसे और कहाँ पाई जाती है। दो उसके मुख्य कारण होते हैं, एक होता है जो है उच्च ताप मतलब कि गर्मी, और एक होता है अधिक बारिश जिसको हम कहते हैं उष्णकटिबंधीय क्षेत्र। तो कहां पर पाई जाएगी? यहाँ भारत में। तो उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में जो है वो सर्वाधिक जैव विविधता जो है वो पाई जाती है। थ्योरी वाला क्लास अगर आप लोग देखेंगे तभी आप लोगों से अच्छे से बनेगा, ठीक है। आठवें प्रश्न की तरफ चलते हैं, भारत में जैव विविधता का हॉटस्पॉट सर्वाधिक कहां देखा गया है? देखिए हॉटस्पॉट जो होता है उसको कहते हैं उष्ण स्थल। उष्ण स्थल जो है वो भारत में सर्वाधिक कहां देखा गया है? तो कल भी मैंने आपको बताया था, फिर से बता देता हूं। ये भारत के मैप में जो है ये पश्चिमी घाट और इधर जो है वे पूर्वी हिमालय, तो इन दोनों जगहों पर जो है वो हॉटस्पॉट सबसे ज्यादा देखा गया और ये प्रश्न पिछले बार के रेंजर में पूछा भी जा चुका है। तो यहाँ पर जो आएगा दोनों, पश्चिमी घाट और पूर्वी हिमालय, ठीक है, दोनों में आएगा पश्चिमी घाट और पूर्वी हिमालय, दोनों में सर्वाधिक जो है जैव विविधता पाई जाती है। क्यों? क्योंकि यहाँ बा-, बारिश भी अधिक होती है और गर्मी भी अधिक पड़ती है, जिसके कारण वन पैदा होते हैं, वन के कारण, अ, जीव जंतु रहते हैं, जानवर आते हैं, ठीक है। जैविक हॉटस्पॉट, अधिकांश हॉटस्पॉट उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों और जंगली इलाकों में मौजूद हैं। 1988 में किए गए अध्ययन में पहचाने गए 18 हॉटस्पॉट में से दो भारत में खोजे गए थे। ये दो क्षेत्र हैं पश्चिमी घाट और पूर्वी हिमालय। तो याद रखिएगा हॉटस्पॉट मतलब जो है एग्जाम में पूछा ही जाएगा और जा सकता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। नौवां प्रश्न है कि भौगोलिक आवास, भौगोलिक क्षेत्र में आवासों की विविधता को क्या कहा जाता है? कल हमने गामा अल्फा बीटा पढ़ा था, उसमें से जो है ये पूछा गया और ये भी रेंजर के पिछले बार के एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है। तो सही आंसर होगा गामा विविधता, ठीक है। भौगोलिक क्षेत्र में आवासों की विविधता को क्या कहा जाता है? तो गामा विविधता कहा जाता है। इस क्षेत्रीय विविधता को, इसे क्षेत्रीय विविधता भी कहते हैं। किसको? गामा विविधता को। इस प्रकार की विविधता एक भूभौगोलिक क्षेत्र में पाए जाने वाले सभी प्रकार के आवास स्थानों में जातियों की प्रचुरता मात्रा प्रदर्शित करता है। कौन सा? गामा। और अल्फा और बीटा के बारे में भी जरूर पढ़िएगा, ये तो पूछा जा चुका है क्वेश्चन, इनसे गामा और बीटा से पूछा जा, जा सकता है एग्जाम में। तो थ्योरी वाला जो है वीडियो देख लीजिएगा ताकि अच्छे से समझ में आ जाए, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। दसवां क्वेश्चन है कि संयुक्त राष्ट्र संघ के द्वारा जैव विविधता दशक मनाया जा रहा है, तो आपको बताना है कि जो है दशक मनाया जा रहा है तो कौन सी डेट में है? तो ये है 2011 से 2020, ये दशक जो है वो संयुक्त राष्ट्र संघ के द्वारा मनाया जा रहा है, तो याद रखिएगा, ठीक है। देखिए अगर इसी तरीके का आपको जो है ना क्वेश्चन चाहिए, मतलब कि प्रैक्टिस तो आपको करना ही पड़ेगा, बिना प्रैक्टिस के आपका जो ये एग्जाम है ACF का ये आपसे निकलना बहुत ही मुश्किल है। तो आपको अगर थ्योरी के साथ साथ में ऐसे क्वेश्चनों की प्रैक्टिस करनी है, प्रैक्टिस सेट्स पूरे करने हैं, तो आप लोगों को जाकर आ, मैंने आपको ऐप बताया था, फिर से आपको बता देता हूं। देखिए क्या है, आप लोगों को जाकर ये जो ऐप है ना एनालाइजर ऐप, इसको जाकर जा, आ, क्या करिए डाउनलोड कर लीजिए अपने मोबाइल में। अगर अभी तक नहीं किया हो तो जाकर जरूर डाउनलोड कर लीजिए। देखिए कुछ इस प्रकार का इसका आ, ये लोगो दिख रहा है, मैं इसका लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, डिटेल भी दे दूंगा आप लोगों को, तो जाकर इसको जरूर से जरूर डाउनलोड करिए और इसके जो है टेस्ट सीरीज का आप लोगों को क्या करना है, फायदा उठाना है, ठीक है। तो कुछ अमाउंट देकर आपको टेस्ट सीरीज जो है ज्वाइन करने के लिए मिल जाएगा और एक्सपर्ट ने वो टेस्ट सीरीज जो है वो बनाया है, तो ऐसे ही क्वेश्चन जो है वहां पर आप लोगों को देखने के लिए मिलेंगे। सभी टॉपिक के लगभग लगभग आपको वहां पर जो है टेस्ट सीरीज में क्वेश्चन अवेलेबल है, अच्छे क्वेश्चन है, हर टेस्ट में अलग क्वेश्चन है, तो आपकी वेराइटीज हो जाएगी टेस्ट में। देखिए जाकर देखिए वहां पर ज्वाइन कर लीजिएगा, कुछ इस तरह का आपको वहां पर दिखेगा। तो आपको क्या करना है, देखिए कैटेगरी के अंदर में ACF ranger सेलेक्ट करना है, CGPSC pre वाले भी 2021 वाले भी वहां पर जाकर टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर सकते हैं, स्टेट इंजीनियरिंग सर्विस के लिए भी है वहां पर, assistant professor के लिए भी है, तो जाकर आप क्या कर सकते हैं ज्वाइन कर सकते हैं। इसी प्रकार के क्वेश्चंस और अच्छे लेवल के क्वेश्चंस हर सेट में अलग क्वेश्चन आपको देखने के लिए मिलेगा, तो जाकर जरूर ज्वाइन करिएगा। एनालाइजर ऐप है, नीचे डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया गया है, जाकर क्या करिए लिंक से डाउनलोड करिए अगर अभी तक डाउनलोड नहीं किया गया किया हो तो। और करंट अफेयर भी देखने के लिए मिलेगा, डेली बेसिस पे करंट अफेयर भी यहाँ अपलोड होते हैं, तो आपको करंट अफेयर फ्री में, स्टडी मटेरियल भी फ्री में आपको देखने के लिए मिलेगा। टेस्ट सीरीज आकर ज्वाइन करना है तो कुछ अमाउंट पे करके टेस्ट सीरीज जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। देखिए इनका एक कॉन्टैक्ट नंबर भी यहाँ पर दिया गया है, यहाँ पर देखिए कॉल के लिए अगर आपको कोई भी परेशानी होती है तो इस नंबर पर आप कॉल कर कर बात कर सकते हैं। चलिए हमारे जो है टेस्ट में चलते हैं, क्वेश्चनों में चलते हैं। तो यहाँ हमारे दस क्वेश्चन हो गए हैं, ग्यारहवें क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। देखिए क्षेत्र में उपस्थित विभिन्न प्रकार के आवास तथा पारिस्थितिक तंत्र दर्शाता है, क्या दर्शाता है वो आप लोगों को बताना है। यहाँ पर देखिए कुछ इस प्रकार का दिया गया है, यहाँ पर दिए गए हैं ऑप्शन अच्छी जलवायु, उचित मृदा, अधिक जैव विविधता, और इसके जो ऑप्शन दिए हैं वो कूट में दिए गए हैं कि पहला सही है, दूसरा सही है, तीसरा सही है या सभी सही है, तो आपको आंसर देना है। तो देखिए यहाँ पर बोला जा रहा है कि क्षेत्र में उपस्थित विभिन्न प्रकार के आवास तथा पारिस्थितिक तंत्र दर्शाता है, तो अच्छी जलवायु दर्शाता है, उचित मृदा भी दर्शाता है और अधिक जैव विविधता इसके कारण उत्पन्न होती है। तो क्या हो जाएगा यहाँ पर, सभी सही है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, बारहवां क्वेश्चन है।
यदि निश्चित क्षेत्र में आवास की अधिकता होगी तो वहां क्या पाया जाएगा? अधिक मतलब निश्चित क्षेत्र में आवास की अधिकता होगी तो वहां पर क्या पाया जाएगा? कम जाति विविधता होगी या अधिक जाति विविधता होगी या अधिक जैव विविधता होगी या इनमें से कोई नहीं। तो यहां पर जो सही आंसर होगा वो होगा अधिक जैव विविधता पाई जाएगी। थ्योरी वाला पार्ट नहीं देखा हो तो इसलिए बोल रहा हूं, देख लीजिएगा, तभी आप लोगों से ये क्वेश्चन बनेगा, नहीं तो नहीं बनेगा। ठीक है, तो थ्योरी वाला पार्ट का भी जो है लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो जाकर जरूर देखिएगा थ्योरी वाला इसका वीडियो। तेरहवां प्रश्न है कि कौन सा अनुकूल विशेष उद्दीपन के प्रति अनुक्रिया से उत्पन्न होता है। ठीक है, तो आपको बताना है कि कौन सा अनुकूल विशेष उद्दीपन के प्रति अनुक्रिया से उत्पन्न होता है। तो यहां पर जो सही आंसर होगा वो होगा उपार्जित अनुकूलन। देखिए दो प्रकार के अनुकूलन होते हैं, वंशानुगत अनुकूलन और उपार्जित अनुकूलन। ठीक है, तो यहां पर देखिए मैं आपको समझा देता हूं कि वंशानुगत अनुकूलन से तात्पर्य होता है कि जन्म से प्राप्त अनुकूलन से है, यानी जो अनुवांशिक होता है और जन्मजात होता है, जबकि उपार्जित अनुकूलन जन्मजात नहीं होता है। ठीक है, और जीवन के बीच की अवधि में वंशानुकूल अनुकूलन के से तात्पर्य क्या होता है? जन्म से अनुकूलन। ठीक है, यानी जो अनुवांशिक होता है और जन्मजात होता है उसको हम वंशानुगत करते हैं। वंशानुगत तो आप समझते होंगे बहुत अच्छे से, जबकि उपार्जित अनुकूलन क्या होता है? वो जन्म से नहीं होता है और जीवन के बीच में किसी अवधि में उसका उद्दीपन हो जाता है। ठीक है, उद्दीपन के प्रति किसी अनुक्रिया से उत्पन्न हो जाता है, मतलब कि जीवन के बीच में क्या होता है? उद्दीपन उसका होता है, उसको हम कहते हैं उपार्जित अनुकूलन। तो यहां पर क्या आएगा? उपार्जित अनुकूलन। ठीक है, ध्यान रखिएगा। अनुकूलन से तात्पर्य पर्यावरणीय परिवर्तन के प्रति जीवों द्वारा स्वयं को परिवर्तन के अनुसार ढाल लेने की प्रवृत्ति होती है, जो किसी भी प्रजाति के अस्तित्व के लिए बेहद आवश्यक होता है। ठीक है, चौदहवें प्रश्न की तरफ चलते हैं। समस्त जीव मंडली क्रियाएं घटित होती है, तो काहे पे घटित होती है समस्त जीव मंडली क्रियाएं? तो आप यहां पर देख सकते होंगे, तो आपको दिख रहा होगा धरातल की ऊपरी सतह पर समस्त जो है वो क्रियाएं जो है वो घटित होती है जीव मंडली की। ठीक है, तो यहां पर सही आंसर क्या होगा? धरातल की ऊपरी सतह पर। देखिए, स्थल मंडल पृथ्वी का ठोस भाग होता है। संपूर्ण पृथ्वी के लगभग 29.2% भाग पर महाद्वीपों और द्वीपों के रूप में विस्तृत है। इसकी ऊपरी सतह असंगठित मिट्टी से निर्मित है, जिसके नीचे चट्टानें पाई जाती है, किंतु जीवमंडल की दृष्टि से पृथ्वी के धरातल की ऊपरी सतह महत्वपूर्ण होती है। क्यों महत्वपूर्ण होती है? क्योंकि सभी जीव मंडल स्थल मंडल पर प्राप्त मिट्टी से ही क्या करते हैं? पोषण प्राप्त करते हैं। ठीक है, किससे प्राप्त करते हैं? मिट्टी से पोषण प्राप्त करते हैं, इसलिए धरातल की ऊपरी सतह महत्वपूर्ण होती है जैवमंडल के लिए। ठीक है, पंद्रहवां प्रश्न है कि किसी भी प्रजाति के जीवों में एक समान जीन अलग अलग रूपों का आकलन कहलाता है। तो देखिए, जहां जीन आएगा वहां पर क्या आएगा? अनुवांशिक विविधता। याद रखिएगा, कल मैंने थ्योरी के पार्ट में भी बताया था, जीन जहां पर दिखेगा वहां पर अनुवांशिक विविधता आ जाएगा। तो यहां पर सही आंसर क्या होगा? अनुवांशिक विविधता। प्रत्येक जीव जंतु के गुण अनुवांशिक स्तर पर जीन द्वारा निर्धारित होते हैं। किसी भी प्रजाति के जीवों में एक समान जीन के अलग अलग रूपों का आकलन अनुवांशिक विविधता जो है वो कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। सोलहवां क्वेश्चन है कि वन, मरुस्थल, घास के मैदान आदि को किस विविधता में सम्मिलित किया गया है? तो आपको बताना है कि ये किस विविधता में सम्मिलित किया गया है। तो आपको यहाँ पर दिख रहा है कि मरुस्थल है, घास के मैदान है, ठीक है, आदि है, तो क्या हो जाएगा? ये पारिस्थितिक विविधता। ठीक है, किसी क्षेत्र में प्रकृति वासियों की विविधता जैसे वन, मरुस्थल, घास, मैदान आदि को पारिस्थितिक विविधता के अंतर्गत लेते हैं या कहते हैं। ठीक है, पारिस्थितिक विविधता में एक पोषण स्तर से दूसरे पोषण स्तर में ऊर्जा का स्थानांतरण संतुलित खाद, जल, खनिज पदार्थों चक्रीकरण की प्रक्रिया से संबंधित होती है। तो पारिस्थितिक विविधता। सत्रहवां क्वेश्चन है कि विश्व में अब तक कितने तप्त स्थल, ठीक है, हॉटस्पॉट, यही होता है तप्त स्थल, हॉटस्पॉट का पता लगाया जा चुका है। तो यहां पर जो सही आंसर होगा वो होगा 36। अब तक 36 जो है वो तप्त स्थल या हॉटस्पॉट का पता लगाया जा चुका है। दुनिया भर में 36 मान्यता प्राप्त जैव विविधता हॉटस्पॉट है और भारत में चार हैं। ठीक है, तो याद रखिएगा भारत में कौन कौन से हैं चार, तो हिमालय, पश्चिमी घाट, इंडो बर्मा क्षेत्र और सूडा भूमि, ये वही है पूर्वी हिमालय जिसको कहा जाता है। ठीक है, तो ये चार याद रखना है आपको, पूछा जा सकता है क्वेश्चन। अठारहवां क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा जैवमंडल आरक्षित क्षेत्रों को यूनेस्को ने मान्यता प्रदान नहीं की है? तो कौन सा ऐसा आरक्षित जैवमंडल है जिसको यूनेस्को ने मान्यता नहीं दी है? तो यहाँ पर जो सही आंसर होगा वो होगा काजीरंगा को जो है वो मान्यता नहीं दी है। ठीक है, और यूनेस्को ने जो है वो भारत में दस जो है वो जैवमंडल को मान्यता दी है। तो दस में जो है वो याद रखिएगा सिम सिमलीपाल उड़ीसा, नोकरेका मेघालय, पचमढ़ी मध्य प्रदेश, नीलगिरी तमिलनाडु, मन्नार की खाड़ी तमिलनाडु, सुंदरबन पश्चिमी बंगाल, नंदा देवी उत्तराखंड और अचानक मार्ग अमरकंटक छत्तीसगढ़, ग्रेट निकोबार अंडमान निकोबार द्वीप समूह और लास्ट है अगस्त मलाई केरल। ठीक है, ये अभी अभी जो है वो इसको मान्यता दी गई है, ये दसवां नंबर का है। ठीक, उन्नीसवां प्रश्न है कि दूसरा पृथ्वी सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? पहला कहाँ आयोजित किया गया था? रियो डी जेनेरियो में। दूसरा कहाँ आयोजित किया गया? जोहान्सबर्ग, ये भी साउथ अफ्रीका में ही जो है वो आयोजित किया गया था। तो देखिए सन उन्नीस सौ बयालीस बयानवे में ब्राजील देश के रियो डी जेनेरियो में आयोजित पृथ्वी सम्मेलन हुआ था। ठीक है, पहला। दक्षिण अफ्रीका के जोहान्सबर्ग में सन 2002 में आयोजित पृथ्वी सम्मेलन द्वितीय था। ठीक है, बीसवां प्रश्न है कि सर्वाधिक जैव विविधता किस देश में पाई जाती है? तो इसका आंसर जो है वो आप लोगों को कमेंट सेक्शन में कमेंट कर कर बताना है और सभी के सभी जितने लोग ये वीडियो देखेंगे वो सभी क्या करिएगा, इसका आंसर कमेंट सेक्शन में जरूर करिएगा। तो आज के वीडियो में इतना ही था। जय हिंद, जय भारत।